Hello friends, welcome back to my channel. My name is Nandini और आज मैं बनाने वाली हूँ टेस्टी से breadkegulabjamun। Yes friend, आज मैं बनाने वाली हूँ टेस्टी टेस्टी gulabjamun जो खाने में बहुत ही टेस्टी लगते हैं। और अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो मेरी वीडियोस को like करिएगा, मेरे चैनल को subscribe करें। तो चलते हैं रेसिपी बनाने, let's go. सबसे पहले हम लोग एक पतीला लेंगे, उसमें एक कटोरी पानी डाल देंगे। पानी डालने के बाद हम लोग इसमें एक कटोरी चीनी डाल देंगे। मैंने एक कटोरी पानी लिया और एक कटोरी चीनी लिया है। इसको हम लोग को चीनी घुलने तक पका लेना है। हम लोग की चीनी घुल चुकी है। इसको हम लोग को 4 से 5 मिनट और पकाना है। हम लोग को इसको इतना पकाना है कि इसकी चाशनी एक तार हो जाए। हम लोग एक तार की चाशनी तैयार हो चुकी है, जैसा हम लोग को चाहिए breadkegulabjamun बनाने के लिए। अब हम लोग गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे। हम लोग को ब्रेड्स ले लेने हैं। अब ब्रेड्स की साइड को हम लोग को ऐसे काट लेना है। सारा हम लोग को ब्रेड को ऐसे ही काट के रख लेना है। breadkegulabjamun बनाने के लिए हम लोग लेंगे ब्रेड। यहाँ पे मैंने भरने के लिए लिया है बादाम और किशमिश। फिर हम लोग ने लिया है इलायची, देसी घी और ये मैंने थोड़ा सा क्रीम लिया है और ये मैंने दूध लिया है। इसको मैंने अच्छे से बॉयल करके लिया है ताकि हम लोग का जो gulabjamun उसका टेस्ट बहुत अच्छा है। पहले हम लोग एक बाउल ले लेंगे, उसमें हम लोग को ब्रेड को तोड़ के ले लेना है। इसका ब्रेड क्रम्स भी बना सकते हो, बट ये ऐसे भी बन जाएगा क्योंकि हम लोग के ब्रेड जो होते हैं वो बहुत सॉफ्ट होते हैं, तो फिर ये बन सकता है इजली। उसके बाद से मैं इसमें डालूंगी देसी घी। देसी घी से इसमें बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। उसके बाद मैं इसमें डालूंगी कुटी हुई इलायची। फिर मैं इसमें डालूंगी क्रीम, क्योंकि इससे इसका टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। और फिर मैं इसमें डालूंगी थोड़ा थोड़ा करके मिल्क। हम लोग को इसका एक सॉफ्ट डो बनाना है, तो हम लोग को इसमें थोड़ा थोड़ा करके ऐसे इसको गूंथ लेना है। आपको इसमें थोड़ा थोड़ा करके दूध मिलाना है, नहीं तो फिर ये ज़्यादा गीला हो सकता है। आपको ऐसे इसको आटे की तरह गूंथ लेना है। हम लोग का डो तैयार हो चुका है। अब इसको हम लोग को 10 मिनट के लिए फूलने के लिए छोड़ देना है। डो को रखे हुए हम लोग को 10 मिनट हो गया है। अब इसको हम लोग को फिर से गूंथ लेना है ताकि ये अच्छे से मिक्स हो जाए।
आपको इसको एकदम अच्छे से मिक्स करना है ताकि जब हम लोग इसके बॉल बनाएं तो बॉल एकदम चिकने बने और उसमें कोई क्रैक ना आए। अब हम लोग को इसमें से छोटा सा टुकड़ा लेना है, फिर उसको ऐसे गोल कर लेना है। उसके बाद हम लोग ऐसे उंगलियों के मदद से इसे दबाना है और फिर इसमें हम लोग बादाम और किशमिश को बंद कर देंगे रख के, और फिर इसको ऐसे बंद करना है और फिर इसको ऐसे हथेलियों पे चिकना कर लेना है। अगर आपके हाथों में ये चिपक रहे हो तो आप घी लगा के फिर इसको बना सकते हैं। तो अच्छे से बॉल बनाना है, एकदम चिकना बॉल। आप देख सकते हो फ्रेंड, मैंने इसको कितने अच्छे से बनाया, इसमें कोई भी क्रैक्स नहीं आया है। ऐसे आपको सारे बना के रख लेने हैं। मैंने सारे gulabjamun बना लिए हैं। अब इसको मैं तलने जा रही हूँ। मैंने गैस को ऑन कर दिया है। अब मैं कढ़ाई को रख दूंगी गर्म होने के लिए हाई फ्लेम पे। हम लोग की कढ़ाई गर्म हो चुकी है। अब हम लोग इसमें रिफाइंड डाल देंगे। आप घी भी डाल सकते हो और रिफाइंड भी। हम लोग का तेल गर्म हो चुका है। अभी मैंने गैस का फ्लेम मीडियम कर लिया। अब हमको क्या करना है, इसमें एक एक करके सारे बॉल्स डाल देने हैं और फिर इसको हम लोग को ऐसे ही छोड़ देना है, चलाना नहीं है तुरंत से क्योंकि टूट सकते हैं। जब ये नीचे से हल्का सा सिक जाएगा तब हम लोग इसको चलाना है। अगर आप इसको तुरंत चलाओगे ना तो फिर इसमें क्रैक्स आ सकते हैं, तो जब ये हल्का सा सिक जाए तभी आप इसको चलाएं। अभी ये नीचे से हल्का सा सिक चुका है तो इसको हम लोग चला लेंगे। इसको हम लोग को चारों तरफ से ऐसे घुमा के अच्छे से सेक लेना है। जैसे आप देख सकते हो ये अभी गोल्डन ब्राउन हो गया है। अभी इसको हम लोग को थोड़ा सा और लाल करना है और इसको बराबर ऐसे चलाते रहना, नहीं तो फिर ये चारों तरफ से नहीं अच्छे से सिकेगा। ये कितनी यम्मी दिख रहा है ना फ्रेंड्स, अभी से इतनी यम्मी दिख रहा है और जब ये शुगर सिरप में जाएगा तो और यम्मी हो जाएगा। आप देख सकते हो सारे gulabjamun अच्छे से तल चुके हैं। अब इसको हम लोग कढ़ाई से निकाल लेंगे और गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे। हम लोग के gulabjamun बन चुके हैं। अब इसको हम लोग को शुगर सिरप में डाल के कम से कम 2 घंटे के लिए छोड़ देना है ऐसे ही, ताकि अच्छे से शुगर को अपने अंदर सोख ले और फिर हम लोग का टेस्टी सा gulabjamun खाने के लिए तैयार हो जाएगा।
सो फ्रेंड, मेरे टेस्टी से gulabjamun रेडी हो गया। मैंने उसको शुगर सिरप में डाल के रख दिया था कि वो शुगर को अच्छे से सोख ले और फिर वो 2 घंटे बाद रेडी हो जाएंगे खाने के लिए और फिर मैं उसको खा जाऊंगी।
आप देख सकते हो मैंने इसको 2 घंटे के लिए भिगो के छोड़ दिए थे। उसके बाद ये कितने फूल गए और कितने सुंदर सुंदर दिख रहे हैं।
अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी है तो इस रेसिपी को ट्राई करिएगा और मुझे कमेंट करिएगा। सो फ्रेंड, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर फ्रेंड।